हाई जय हाई कल चो तुमने किया वो वाकई काबिले तारीफ है तुमसे एक सवाल पूछना चाहती हूं सच सच बताना हूं तुम यहां आखिर किसले आये हो मैं इस गाम और इसकी खुबसूरती को देखने आया हूं तो ठीक है मैं खुबसूरती दिखाती हूं तैयार हो जाओ अच्छे नजारों के लिए अब बताओ मुझे यह नजारा कैसे है वाह क्या खुबसूरत जगह है कितना बढ़िया होता अगर तुम समझ सकते कि मैं किस नजारे की बात कर रही हूं यहां देखो कितना हरा भर है ना हां बहुत अच्छा है कितने हरे भरे खेट है ना खेट हां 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 वो भी कावी हरे हैं अगर तुम्हारी आखों को ठंडक चाहिए तो यह देकर ठंडक पहुंचा सकते हो इस नदी के पानी से आँखों को बहुत ठंडक मिलती है अब इस जगा को देखो कितनी खुली-खुली है ना बस अब इस बंजर जमीन को थोड़े पानी की ज़रूरत है अरे तभी तो यह सारे खेट हरे भरे होंगे ना अच्छा इसके लिए तो हल चलाना पड़ेगा आज काफी सेर कर ली बाकी का गाउं किसी और दिन देखते हैं ठीक है पेटा सुनो जी मालिक गाड़े में पैठो अब जो भी दाखिल होंगे सिर्फ डोनिशन की बुनियात पर होंगे जी सरु आप यहां आप ने क्यों तकलीफ की मुझे हुकम करते मैं आ गया होता यह हमारी बच्ची है इसने कहा था कि पढ़ाई लिखाई में कुछ नहीं रखा लेकिन इसने हमारी बात नहीं मानी पूरे जिले में अव्वाल आये इसकी खौईश है कि यह तुम्हारी कॉलेज में पढ़े ताकि अपनी जिंदगी में कुछ हासिल कर सके और तुम्हारे कॉलेज का नाम रोशन करे जनाब एक भी सीट खाली नहीं है सिर्फ डोनेशन सीट्स ही बज़ी है डोनेशन? वो मैं कता ही नहीं दूँगा अरे इंसानियत भी कोई चीज होती है क्या नहीं? सुनो, किसी भी तरह इसका दाखिला होना चाहिए आई बात समझ में? देखे, अगर मैं ऐसे सीट्स बांटता रहा तो कॉलेज कैसे चलेगा? पालीम को धंदा बना रखा है? शराब की दुकान खोल लो, मोटी रखम कमाऊगे कल से यह यह यहाँ पढ़ने के लिए आएगी इसे देखकर दूसरे गरीब बच्चों की भी पढ़ने की खौईश होगी बार बार यह समझाने मैं यहाँ नहीं आऊँगा बेटा, खूब मन लगाकर पढ़ो और इसकी तरह बनो शुक्रिया मालिक मांसा के लिए एक लड़का देखा है, लड़का अच्छे खंदान का है कल वो लोग देखने आएंगे मुझे अभी यह शादी नहीं करनी, इतनी भी क्या जल्दी है शादी करना तो हल लड़की का खुवाब होता है, तुझे तो खुश होना चाहिए आप तो कुछ बोल दीजे न, आप मुझसे प्यार करती है यह नहीं करती, मुझे इस शादी की बार में बताना भी जरूरी नहीं समझा इस बास से मैं भी अंजान थी, यह सब तुम्हारे चाचा का फैसला है जे तुम्हें पता है जे, चाचा ने मेरे लिए रिश्टा देखा है पता है तुम्हें क्या हो गया, तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता लड़का सिर्फ तुम्हें देखने आ रहा है शादी करने नहीं जो हो रहा है होने दो बाद में देखते हैं कि मेरे रहते गबराओ मत टेके डीजी आई ये आई ये मेरे बड़े भाई साब तुम्हारे होने वाले सासुर माई अगन बत्रा इंट्रोडेक्शन का महताज नहीं कल रात ही छे लोगों को टेप काया है अरे परताप कहाँ जा रहे हो परताप नहीं दद्दू परताप दफ्तर जा रहा हूँ आज घर में महमान आये हुए हैं इंसे मिलो ये गन पत्राओ जी हैं मान् सा को देखने आये हैं नमस्कार जी, दोस्तों के साथ आए, ममी पापा को साथ नहीं लाए शादी आप उनको करनी है, आप उनके ममी पापा को नहीं ओ, इसे बहुत गर्मी है इतना वक्त नहीं अप उनके पास, लड़की को जल्दी बुलाओ, दुश्मन को भनाख हो गई तो लफड़ा हो जाएगा दिखने में ठीक ठाक है, नाम बता, मांसा नाम भी चल जायाएगा, अप उनका पत्राओ, अब चल जल्दी से कॉफी पिला दे दो इसे कॉफी, बहुत खूब, इसका गुरूर अपन के जैसा ही चै, कितनी पड़ी लिखी है, दस्तखत कर लीती है, फॉरन से MS किया है, मतलब दस्वी भी नहीं पड़ी, क्या आप लोग कहां पाये जाते हो, शांती नगर से, वहां रिष्टे के लिए लड़की उपलब नहीं, नहीं, भाई कहां तक पड़े हैं, एक दम अउटा चाप है, फिर भी उनको दस्वी पास लड़की चाहिए, तुझे कोई तकलीफ है, प्रॉबलम मुझे नहीं शादी के बाद होगी, अब उनको लड़की जज गई है, तस्मीर कुरियर कर देना, अम्मा को दिखाऊंगा, अम्मा देखके अचार डाले की शादी तो इसे करनी है, चलता हो, जी, तरहाती गवार कहीं का, क्या ऐसे नमूनों के लिए मुझे पढ़ाया, ममी, ममी आखिर आप पाहिश थी, उसे मैंने ही पूरा किया है, लेकिन इस घर की ओरतों को कोई फैसला लेने का हक नहीं है, लड़का कितना बैतरीन था ना, लंबा, चोड़ा और मुझो वाला, पसंद है तो खुद ही कर लो न, इस उमार में ये दूलन बनती अच्छी नहीं लगेंगी, ये ल सिमाराव या बाजेराव होता तो अच्छा होता, लड़का बड़ी गारी में घूनता है, सफेद पोशाग पहनता है, काला चश्मा पहनता है, ऊके, लेकिन उसके साथ में जो आदमी आया थे, उन्हें देखा आपने, उससे पता चलता है कि उसके काफी दुश्मन है, फिल मातम मनाएंगे, उसके बाद फिर से काम पर लग जाएंगे, लेकिन अगर वो कहीं अपाहिज हो गया, और एक जिन्दा लाश बनकर रह गया, तो क्या, आपके एक गलत फैसले से, आपकी प्यारी शहजादी के जिन्दगी, बस जहन्नम बनके रह जाएगी, और कोई प्रॉ शुब महुरत अगले महिने की सतरा तारीख को है, पंडीजे ने बताया, बहुत अच्छा दिन है मांसा के इस रिष्टे से, मुझे एतराज है मांसा पड़ी लिखी है, उस लड़के के साथ, अपनी पूरी जिंदगी नहीं गुजार सकती लड़का कम पड़ा लिखा हो तो भी चलेगा, लेकिन मैं मांसा की जान जोखें में नहीं डाल सकती, हर्गेस नहीं तुम मांसा की माँ हो, अगर इस रिष्टे से तुम नाखुश हो तो कोई बात नहीं, हम इससे बहतर लड़का ढूड़ेगे तेरा उसका चक्कर है क्या, तुझे उसने पपी क्यूं दी, एक राज की बात बताओं, मैं उसे इटली से जानता हूँ इसी वज़े से यहां पर आया, हाँ, ऐसा ही कुछ समझ लो, यानि उसके भाई को बकरा बना के तुमने अपना उल्लू सिदा किया, इस घर में घुसने के लिए, क्या दिमाग है चचाप का, खानदानी दिमाग माले हैं लेकिन तुम ने कम नहीं, जो रस्ते में आ रहे हैं इस बिचारे जिन्दा लाज को भी नहीं छोड़ा तुमने, भाई वा, बड़े शातिर हो मिया, याद रही, सब को लपेटे में ले लेना, लेकिन इस रईस को छोड़ देना, पहले शिकार आप ही थे, क्या, नामापूल कई का मूँ पे क्या रहा है, तुनामी के लपेटे में वह सब को ले रहा है, बाद में मेरा कॉलर बत पकड़ना है, आई लव यू तु